Hello everyone, welcome to the new video from Class Desk. आज के वीडियो में हम लोग Coding Decoding में चाइनीज Coding Decoding का जो पोर्शन होता है उसको हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। एंड मैं आपको एकदम अच्छे से दो तरीके बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप चाइनीज डिकोडिंग, Coding Decoding वाले क्वेश्चंस को जो है वो सॉल्व कर सकते हो। बट सबसे पहले एक क्वेश्चन के थ्रू, एक क्वेश्चन के हेल्प से हम लोग ये समझ लेते हैं दैट ये चाइनीज Coding Decoding के क्वेश्चंस एग्जैक्टली होते कैसे हैं। ओके, देखो ये हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में आप ध्यान से देखोगे तो work get salary value salary is coded as S P T, B S Y, R S T and Q S R. ये आपको चार वर्ड्स जो हैं उनके चार कोड जो है वो गिवन है। एंड सिमिलरली आपको अलग-अलग वर्ड्स के अलग-अलग जो कोड है वो यहाँ पर गिवन है। अब सबसे बड़ी मिस्टेक इसमें बेसिकली स्टूडेंट्स क्या करते हैं वो ये समझ लेते हैं that work का जो कोड है वो एस पी टी है, गेट का जो कोड है वो बी एस वाई है एंड सो ऑन। मतलब जो वर्ड पहले लिखा है उसका कोड जो है वो भी पहले लिखा होगा। ये सबसे बड़ा मिसकंसेप्शन है जो स्टूडेंट्स के दिमाग में सबसे पहले चाइनीज Coding Decoding को देख करके आता है। बट ऐसा नहीं है, आप खुद सोचो दैट इतना इजी क्वेश्चन किस कैसे फ्रेम किया जा सकता है, करेक्ट। जैसे आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको रुपीस दिया जा रहा है तो आपके अकॉर्डिंग रुपीस का कोड तो एम एन जी होना चाहिए, बट यहाँ पर रुपीस जो है उसका कोड तो एस पी टी आ रहा है। तो आप यहाँ से भी कॉमन सेंस लगा सकते हो दैट ये जो कोड्स है ना ये सीक्वेंस में नहीं दिए हुए हैं, ये एक तरीके से पजल्ड जम्बल्ड फॉर्म में जो है वो दिए हुए हैं। तो इसी जम्बल्ड फॉर्म को हम लोगों को जो है वो एक तरीके से रेक्टिफाई करना होता है, करेक्ट करना होता है। एंड फाइनली हम लोगों से किसी एक वर्ड का कोड पूछा जा सकता है या फिर किसी एक सेंटेंस का जो है वो कोड पूछा जा सकता है, वो हम लोगों को अकॉर्डिंगली बताना होता है। तो इस तरीके के आपको क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल जाएंगे चाइनीज Coding Decoding में, ठीक है। अब चलो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं एंड देखते हैं दैट किस तरीके से हम लोग चाइनीज Coding Decoding को सॉल्व कर सकते हैं। मैं आपको टोटली दो मेथड बताऊंगा, इस फर्स्ट क्वेश्चन में एक मेथड बताऊंगा एंड सेकंड क्वेश्चन में जो है वो हम लोग सेकंड मेथड को डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहले आपको ये समझना है that which of the following is the code for rupee, मतलब इन सब में से रुपी का कोड क्या है। तो सबसे पहला क्वेश्चन, काम आपको ये करना है दैट आप इस रुपी वर्ड को देखो that exactly कहां कहां पर रुपी वर्ड गिवन है। पहले सेंटेंस में आपको रुपी नहीं दिख रहा है, सेकंड सेंटेंस में आपको रुपी जो है वो देखने को मिल रहा है, ये रहा, ठीक है। उसके बाद थर्ड सेंटेंस में भी आपको रुपी देखने को मिल रहा है एंड उसके बाद आपको फोर्थ सेंटेंस में नहीं मिल रहा है। अब देखो इन दो सेंटेंसेस में आपको रुपी देखने को मिल रहा है, तो आप ऐसे वर्ड्स ढूंढो जो कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में कॉमन होंगे, करेक्ट। तो आप यहां पर लिख सकते हो दैट रुपी का कोड क्या-क्या हो सकता है। आप रुपी का कोड आरएसटी देखो, सबसे पहले आरएसटी क्या सेकंड वाले में है? नहीं है, मतलब आरएसटी तो रुपी का कोड नहीं हो सकता है, क्योंकि जो भी रुपी का कोड होगा उसको दोनों सेंटेंसेस में आने पड़ेंगे, करेक्ट। टीवाईपी को देखो, टीवाईपी दोनों में है, तो यस रुपी का एक कोड जो है वो टीवाईपी हो सकता है। क्यूएसआर देखो, क्यूएसआर भी नहीं है। पीकेएल, पीकेएल दोनों में है, तो पीकेएल भी जो है एक पॉसिबल हमारा कोड जो है वो बन सकता है।
एंड उसके बाद M N G M N G दोनों में नहीं है, तो फिर हमारा रुपी का जो कोड है वो या तो टी वाई पी होगा या तो पी के एल, बट हम लोग अभी भी श्योर नहीं है। तो ऐसे केसेस में जब आप श्योर नहीं हो दैट कौन सा कोड इसका हो सकता है, तो वैसे केसेस में आपको इन चारों सेंटेंसेस के इंडिविजुअल कोड्स को जो है वो फाइंड आउट करना होगा। किस तरीके से करना होगा, आप वर्ड, वर्ड बाय वर्ड चलो, वर्क को देखो। अगर आप वर्क को देखोगे तो वर्क मैं अलग-अलग कलर के पेन्स का यूज कर लेता हूं सो that आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। वर्क जो है वो मुझे कहां कहां पर देखने को मिल रहा है, वर्क जो है मुझे फर्स्ट सेंटेंस में देखने को मिल रहा है and after that third sentence में देखने को मिल रहा है एंड फोर्थ सेंटेंस में देखने को मिल रहा है। मतलब वर्क का कोड जो है आप ध्यान से देखोगे तो B S Y, B S Y जो है वो तीनों ही सेंटेंसेस में कॉमन है, तो वर्क का कोड जो है वो बी एस वाई हो सकता है। इसके अलावा हम लोगों को ऐसा कोई भी वर्ड नहीं मिल रहा है जो कि तीनों में हो। जैसे एसपीटी को देखो, एसपीटी केवल दो में ही है, तीनों में नहीं है। आरएसटी जो है वो भी केवल और केवल दो में ही है, तीनों में नहीं है। And QSR again, QSR भी जो है वो तीनों में नहीं आ रहा है। तो मुझे श्योर शॉट ये चीज पता चल गई that work का जो कोड है वो बी एस वाई है। सिमिलरली अब आप नेक्स्ट वर्ड को देखो, गेट को। गेट को मैं अंडरलाइन कर देता हूं किसी डिफरेंट कलर से। गेट फर्स्ट में है, सेकंड में है एंड फोर्थ में है, ठीक है, गेट। अब गेट को अगर आप ध्यान से देखो तो कौन से ऐसे वर्ड है जो कि आपको इन तीनों में देखने को मिल रहे हैं, तो आप दे-, देखोगे that R S T जो है वो आपको इन तीनों में देखने को मिल रहा है एंड आर एस टी के अलावा आपको और कोई भी वर्ड जो है और कोई भी कोड जो है इन तीनों सेंटेंसेस में देखने को नहीं मिल रहा है। तो मैं यहां से क्या कंक्लूड कर सकता हूं दैट जो गेट का कोड होने वाला है वो होने वाला है आर एस टी। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। इस तरीके से आपको वन बाय वन वर्ड का जो है वो फाइंड आउट करना पड़ेगा। उसके बाद वैल्यू, अगर आप वैल्यू को देखते हो तो वैल्यू कहां कहां पर है भाई, वैल्यू है आपके फर्स्ट वाले सेंटेंस में है एंड थर्ड वाले सेंटेंस में है। तो ऐसा कोई लेटर, ऐसा कोई कोड जो कि इन दोनों सेंटेंस में हो वो है एसपीटी। केवल एसपीटी ही एक ऐसा वर्ड है जो दोनों में है। इसके अलावा क्यूएसआर भी दोनों में नहीं है, बीएसवाई भी नहीं है। एंड बीएसवाई का तो मुझे पता चल गया ना, तो जो पता चल चुका है उसको तो मैं इग्नोर ही कर सकता हूँ। वैल्यू का भी मुझे एग्जैक्ट कोड पता चल चुका है, क्या है वैल्यू का कोड, वैल्यू का कोड है आपका एसपीटी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड हम लोगों को फाइंड आउट करना है सैलरी। सैलरी को भी मैं अलग वर्ड से, अलग कलर से मेंशन कर देता हूं। ओके, सैलरी जो है वो आपको कहां कहां पर देखने को मिल रहा है, सैलरी आपको क्यूएसआर, ओके, यहां पर देखने को मिल रहा है एंड सेकंड में देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो सैलरी का आप अगर ध्यान से देखो तो दो वर्ड हम लोगों को जो है वो देखने को मिल रहा है। एक तो आपको क्यूएसआर देखने को मिल रहा है, मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ क्यूएसआर, एंड यहाँ पर भी जो है वो क्यूएसआर आपको देखने को मिल रहा है। एंड सेकंड वर्ड जो आ रहा है वो हमारा आ रहा है आरएसटी।
and R S T. But यहाँ पर आप देखो आर एस टी जो है मुझे 100% पता चल गया है कि वो गेट का कोड होने वाला है, तो R S C, R S T जो है वो इग्नोर हो जाएगा। तो यहाँ से भी मुझे सैलरी का जो कोड है वो पता चल गया, that is Q S and R. Okay, and again आप मंथली का कोड देखो, मंथली कहाँ कहाँ पर है, फर्स्ट में है आपका मंथली, एंड आपको मंथली जो है वो और कहाँ पर देखने को मिल रहा है, फोर्थ वाले सेंटेंस में जो है वो देखने को मिल रहा है। तो सेकंड एंड फोर्थ में आप देखो मंथली में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपका आर एस टी कॉमन आ रहा है एंड उसके अलावा एम एन जी कॉमन आ रहा है। बट अगेन आर एस टी को हम लोग रिजेक्ट कर देंगे, क्यों? क्योंकि आर एस टी हमारा गेट का कोड हो चुका है। तो मंथली का कोड क्या बन गया, एम एन जी मेरा मंथली का कोड बन गया। ओके, एंड फाइनली आप रुपी के कोड को अगर ध्यान से देखो तो रुपी का कोड में मेरे पास क्या दो ऑप्शंस आ रहे थे, T Y P and P K L. तो क्या टी वाई पी या पी के एल इनमें से किसी का कोड है? वर्क में तो नहीं है, गेट में भी नहीं है, वैल्यू में भी नहीं है, सैलरी में भी नहीं है एंड मंथली में भी नहीं है। तो इसका सिंपल सा ये मतलब हो जाता है दैट रुपी का मुझे 100% श्योरिटी के साथ ये नहीं पता चल पा रहा है दैट रुपी का कोड क्या होने वाला है। मैं रुपी का जो ऑप्शन है वो इधर ए और बी के साथ जाना चाहूंगा, बिकॉज रुपी का जो कोड है वो टी वाई पी भी हो सकता है एंड पी के एल भी जो है वो हो सकता है। इन दोनों में से कोई भी जो है वो कोड हो सकता है इसका। ठीक है, आपको फर्स्ट टाइम में ऐसा लग रहा होगा दैट ये पर्टिकुलर मेथड जो है वो काफी ज्यादा टाइम टेकिंग है, बट ट्रस्ट मी आपको प्रैक्टिस के साथ साथ आप बहुत ही ज्यादा जल्दी इन सब क्वेश्चंस को करने लग जाओगे। एंड मैं आपको सेकंड मेथड भी बताऊंगा जो इस इन टाइप के क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व करने में आप हेल्प ले सकते हो। सेकंड मेथड भी जो है वो काफी ज्यादा आपको ईजी पड़ेगा। आप दोनों में से जो मेथड आपको पसंद आता है आप उसको फॉलो करो, बट सेकंड मेथड जो है वो ज्यादा करके मैं फॉलो करता हूँ मैं पर्सनल लेवल पर, बिकॉज वो बहुत ही ज्यादा श्योर शॉट आंसर देता है। उसके बाद हम लोग चलो सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following can be the code for get monthly salary. तो मैं यहाँ पर देख लेता हूँ गेट का क्या कोड है, R S T, R S T. Monthly का क्या कोड है भाई, मंथली का कोड है M and G. Salary, salary का कोड क्या है, क्यू एस आर। मतलब जिस भी ऑप्शन में ये तीनों ऑप्शन, ये तीनों कोड होंगे वही मेरा आंसर होगा। अब आपको एक चीज अगेन ध्यान में रखनी होगी, सीक्वेंस ये हो ऐसा जरूरी नहीं है, मतलब आर एस टी फर्स्ट पर ही हो, एम एन जी सेकंड पर ही हो एंड थर्ड पे क्यू एस आर हो, ऐसा बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। ये जम्बल्ड वर्ड, जम्बल्ड फॉर्म में भी होंगे तो भी आपका वही करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर आप देखो R S T, Q S R, M N G, R S T, Q S R, M N G jumbled form में है। इसके अलावा किसी भी ऑप्शन में ये तीनों चीज नहीं दिए हुए हैं, तो जो मेरा डी ऑप्शन होगा वही जो है वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आई होप आपको ये वाला मेथड जो है वो समझ में आया होगा। एंड अब हम लोग एक सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। This is question number two. And अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में देख लेते हैं दूसरा मेथड जो मैं पर्सनली फॉलो करता हूं, एंड आप इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लोगे तो आप भी ज्यादा बेटर वे में इस पर्टिकुलर मेथड को जो है वो अंडरस्टैंड कर पाओगे। ठीक है, चलो देख लेते हैं। इस सेकंड मेथड में आपको क्या करना रहता है, जो भी आपको वर्ड्स नए मिलते जा रहे हैं ना उसको पहले आप लिख लोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पर वन बाय वन करके चलो, सबसे पहला वर्ड मुझे मिला ट्रिप, तो मैं यहाँ पर शांति से ट्रिप लिख लूंगा। ठीक है, उसके बाद अगला है टूवर्ड्स, तो मैं यहाँ पर टूवर्ड्स लिख लूंगा।
ठीक है, एंड इसको मैं अपने कन्वीनियंस के लिए सेपरेट कर लेता हूँ। उसके बाद है माउंटेन हिल्स, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ माउंटेन एंड हिल्स, ठीक है। उसके बाद मुझे एक नया वर्ड मिला राइज, बट जो मेरा राइज है ना वो सेकंड वाले हमारे सेंटेंस में आ रहा है, तो मैं राइज को ऊपर नहीं लिखूंगा, मैं राइज को जो है वो सेकंड वाले सेंटेंस में लिखूंगा, हिल्स के आगे लिख देता हूं, ठीक है, because इसका मतलब है कि आपका ट्रिप जो है वो अगेन अगेन ये जो पूरा रो है ना इसमें मैं ट्रिप कहां कहां पर आ रहा है वो लिखूंगा, ठीक है। तो यहां पर मैं राइज नहीं लिखूंगा, राइज के लिए मैं अलग एक कॉलम जो है वो डेडिकेट कर रहा हूं। राइज के बाद है हिल्स, हिल्स मेरा अगेन लिखा हुआ है तो मैं हिल्स को एक यहाँ पर जो है वो एक तरीके से सेम चीज रिपीट हो रही है तो बार बार लिखने से अच्छा है मैं यहाँ पर एक मार्क दे दूं दैट हिल जो है वो रिपीट हो रहा है। अगेन टुवर्ड्स, तो अगेन टुवर्ड्स में कर दो। रिवर, अब रिवर मुझे एक नया वर्ड मिला तो रिवर के लिए भी मैं एक न्यू जो है वो कॉलम डेडिकेट कर दूंगा। उसके बाद आगे चलते हैं, अगेन यहाँ पर रिवर आया बट रिवर जो है वो मेरे थर्ड रो में है, करेक्ट, थर्ड रो में मैं यहाँ पर एक और लाइन कर देता हूँ एंड थर्ड रो में मेरा जो है वो रिवर आ रहा है, तो मैं यहाँ पर रिवर को ऐसे यहाँ पर एक मार्क कर देता हूँ दैट रिवर जो है मेरा थर्ड रो में भी आ रहा है। उसके बाद ट्रिप, तो मैं ट्रिप में भी मार्क कर देता हूँ। राफ्टिंग, अब देखो राफ्टिंग एक न्यू वर्ड आया तो मैं राफ्टिंग के लिए भी जो है वो एक नया डेडिकेट कर देता हूँ कॉलम, ठीक है। उसके बाद आता है आपका माउंटेन, माउंटेन यहाँ पर आ रहा है, ओके डन। इसके बाद आगे चलो टूवर्ड्स, तो अब हमारा टूवर्ड्स जो है वो अगले रो में है तो मैं टूवर्ड्स का यहाँ पर मेंशन कर दूंगा टूवर्ड्स माउंटेन स्लो। अब देखो स्लो कहीं पर भी नहीं लिखा है तो मैं यहाँ पर जो है एक स्लो का भी जो है वो कॉलम दे देता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद है राइज, राइज यहाँ पर आएगा। तो अब इसके साथ मैंने जो है वो वर्ड्स का जो भी मेंशन था ना उसका मैंने एक तरीके से टेबल जो है वो क्रिएट कर लिया है बहुत ही ज्यादा ईजिली, ठीक है। अब चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं एंड हम लोग जो है वो कोड का भी जो है वो एक टेबल क्रिएट कर लेते हैं। कोड में सबसे पहले आ रहा है मेरा जे यू, जे यू के बाद आ रहा है एन ए, ठीक है, एन ए के बाद आ रहा है M I and M I के बाद आ रहा है पी ओ। इसके बाद पहला रो मेरा यहाँ पर कंप्लीट होता है। सेकंड में देखो जी आई, अगेन जी आई एक न्यू वर्ड है तो मैं अलग से लिखूंगा। उसके बाद है एम आई, तो एम आई मुझे पहले से गिवन है, J U and V E, V E नहीं है तो मैं वी ई का अलग एक कॉलम डेडिकेट कर दूंगा। उसके बाद पी ओ, पी ओ यहाँ पर आ, आ गया, वी ई, वी ई यहाँ पर आ गया। उसके बाद N A and F U, F U again मेरे पास नहीं है तो एफ यू के लिए मैं एक अलग कॉलम जो है वो डेडिकेट करूंगा एंड ये भी मेरा एक रो जो है वो कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आप ध्यान से देखोगे तो आपका आता है Y B, again Y B मेरे पास कहीं पर भी नहीं है तो वाई बी एक अलग कॉलम हो गया। उसके बाद J U and G I and P O, बस इसके साथ ही मैंने कोडिंग का भी जो है वो एक तरीके से हम लोगों ने मैच कर लिया दैट एग्जैक्टली कौन सा कोड जो है वो कहाँ पर दिया हुआ है। बस आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो चुका है। ये हमारा फर्स्ट टेबल हुआ, ये हमारा सेकंड टेबल हुआ। अब आप ध्यान से देखोगे ना तो जो जो कोड जो है, जो जहां जहां पर अपीयर हो रहे हैं वो मैच करता है वर्ड्स के साथ, तो वही उसका कोड बन जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताना चाहूं तो ये ट्रिप का देखो, ट्रिप कहां कहां पर आपको देखने को मिल रहा है। ट्रिप आपको फर्स्ट एंड थर्ड में देखने को मिल रहा है, करेक्ट। ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो में तो ट्रिप है नहीं, एंड थर्ड रो में आपको ट्रिप मिल रहा है, तो ट्रिप आपका वन थ्री हो गया। टूवर्ड्स कहां पर मिल रहा है, one two and four. Mountain कहां मिल रहा है, one three and four. Hills आपको मिल रहा है वन एंड टू में, राइज आपको मिल रहा है टू एंड फोर में, रिवर मिल रहा है टू एंड थ्री में, राफ्टिंग केवल और केवल थ्री में मिल रहा है, एंड स्लो जो है वो केवल और केवल फोर में मिल रहा है। सिमिलरली अब जेयू का देखो, जेयू कहां कहां पर मिल रहा है, वन टू एंड फोर में, तो वन टू फोर कहां पर लिखा हुआ है भाई, वन टू फोर आपके टूवर्ड्स में लिखा हुआ है। तो मैं सिंपली ये कह सकता हूं दैट मेरा जो जेयू है ना वो मेरा टूवर्ड्स का कोड है, करेक्ट। इसी तरीके से एन ए, एन ए कहां पर मिल रहा है भाई, वन और थ्री में मिल रहा है, तो वन और थ्री कहां पर लिखा हुआ है, वन और थ्री ट्रिप में लिखा हुआ है। तो सिंपल सा चीज है, एन ए जो है वो मेरा ट्रिप का कोड हो गया, करेक्ट। उसके बाद एम आई, एम आई है मेरे वन और टू में, तो वन एंड टू जो है वो हिल्स में लिखा हुआ है, तो एम आई जो है वो मेरा हिल्स का कोड हो गया। बहुत ही ज्यादा इजी मेथड है, एक दो बार प्रैक्टिस के बाद आपको इसमें स्पीड जो है वो गेन होने लग जाएगी। पीओ, पीओ का देखो कहां पर है, one three and four, one three and four, one three four केवल और केवल माउंटेन में है, तो पीओ जो है वो मेरे माउंटेन का कोड हो गया, करेक्ट। उसके बाद जीआई, जीआई है आपके टू एंड फोर में, तो टू एंड फोर जो है वो राइज का है, तो राइज का कोड क्या हो गया, जीआई, जीआई जो है वो राइज का कोड हो गया। अगेन वीई देखो, वीई कहां पर है, वीई है आपका टू एंड थ्री में, मतलब वीई जो है वो रिवर का कोड हो गया, तो वीई आपके रिवर का कोड हो गया। And finally F U, again F U केवल और केवल थ्री में आ रहा है, ओके, ये वाई बी जो है ना इसका एक अलग कॉलम डेडिकेट करना था आपको बिकॉज ये दूसरे सेंटेंस में था, तो एफ यू केवल और केवल थ्री में आ रहा है, तो केवल और केवल थ्री राफ्टिंग है, तो एफ यू जो है वो राफ्टिंग का हुआ, एंड वाई बी जो है वो आपका हुआ स्लो का, वाई बी किसका हो गया, स्लो का। तो इस तरीके से मेरे को सारे के सारे वर्ड के जो है वो कोड बहुत ही ज्यादा इजी वे में पता चल गया है, मुझे ज्यादा इसमें जो है वो सेंटेंसेस को मैच करने की जरूरत नहीं पड़ी, बस जैसा जैसा लिखा था वैसा वैसा मैं लिखता गया। एंड आपको ये पूरा पूरा वर्ड लिखने की भी जरूरत नहीं है, मैंने तो आपको समझाने के लिए लिखा है। ट्रिप के लिए आप जल्दबाजी में टी आर लिख सकते हो, टूवर्ड्स के लिए टी ओ लिखो, माउंटेन के लिए एम लिखो, हिल्स के लिए एच लिखो, राइज रिवर इस तरीके से, या फिर रिवर को आप कुछ मेंशन ऐसे इस तरीके से सिंबल डाल दो, फिर राफ्टिंग हो गया। इस तरीके से आप शॉर्टकट्स में भी जो है वो लिख सकते हो, बस आपको शॉर्टकट याद होने चाहिए दैट आपने क्या क्या शॉर्टकट किस किस वर्ड के लिए लिखा हुआ है। अब देखो, अब आपको ऐसा लग रहा होगा दैट इसमें तो काफी ज्यादा टाइम लग रहा है एंड अप्रोक्सीमेटली फोर फाइव मिनट्स जो है वो मेरे इसी क्वेश्चन में चले जाएंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
इतने सारे जो आपने कोड जो है वो मेंशन कर दिए हैं एंड इतने सारे कोड्स आपको एग्जैक्टली पता चल चुके हैं दैट क्या वर्ड का क्या कोड है, तो इससे रिलेटेड आपको चार पाँच क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है दैट आपको चाइनीज Coding Decoding में केवल और केवल एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिकॉज ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है। तो, अ, जो एग्जामिनर्स होते हैं वो ये मेक श्योर करते हैं दैट कोड्स को फाइंड आउट करने में आपको अगर पाँच मिनट लग जाते हैं तो इससे रिलेटेड आपको पाँच क्वेश्चन भी जो है वो दिए जाएँ, सो दैट आपके वो पाँच मिनट खराब ना हो, आप पाँच मिनट में पाँच क्वेश्चन को आंसर कर पाओ। जैसे मैंने यहाँ पर एक ये बिल्कुल आया हुआ है एग्जैक्टली आपके एग्जामिनेशन में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एकदम ये एग्जामिनेशन का ही क्वेश्चन है। Find the code for slow rise. तो स्लो राइज कहाँ पर हुआ भाई? स्लो राइज, राइज का कोडिंग था जी आई एंड स्लो का कोडिंग था वाई बी, तो Y B and G I, C option जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो गया। उसके बाद find the code for trip. Trip का कोड क्या होगा भाई? ट्रिप का कोड हो गया आपका एन ए, आप यहां पर देख सकते हो एन ए, एन ए जो है वो ट्रिप का कोड हो गया। उसके बाद थर्ड, अ, क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन है find the code for rise mountain. Rise mountain आप ध्यान से देखोगे तो आपको यहां पर आएगा rise is, uh, G I and mountain is P O, तो जी आई एंड पी ओ जो है वो आपका कोड हो जाएगा, तो G I and P O. And final fifth question F U. F U किसकी, किस चीज का कोड था भाई? एफ यू जो है वो राफ्टिंग का कोड था, तो राफ्टिंग जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो आपने देखा that although I spent approximately five minutes to find out codes for all the words, but five question जो भी जो है वो मेरे एग्जैक्टली फाइव मिनट्स में जो है वो सॉल्व हो गया। तो बहुत ही अच्छा एंड इजी मेथड है ये आपके फाइव क्वेश्चन को करेक्ट करने का। तो इसी तरीके के आपको क्वेश्चन जो है वो चाइनीज Coding Decoding में मिलती है। आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आया होगा। एंड अब चाइनीज Coding Decoding से दोनों मेथड में से जो भी मेथड आपको पसंद है उसको आप जो है अपने एग्जामिनेशंस में फॉलो कर सकते हो। तो see you in the next video, जहां पर हम लोग कुछ और डिफरेंट टाइप के Coding Decoding क्वेश्चंस देखेंगे। Till, uh, till the next video, bye bye and take care.